नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc Tailor चैनल में। दोस्तों पिछले वीडियो में जैसा कि हमने बाइंडर की सेटिंग करी थी और इस वीडियो में हम इसकी पट्टियां काटेंगे। पट्टियां किस तरीके से काटना है, कितनी काटना है, वैसा तो आप piping की तरह पट्टी काट सकते हैं, इसकी कितनी काटना है वो मैं इसमें बताऊंगा। लेकिन क्या है, हम आपको ऐसा तरीका बताएंगे जिससे जो है एक ही बार में आप जोड़ लग जाएंगे आपके और पट्टी भी सीधी साफ सुथरी कट जाएगी और आपको औरे पट्टी काटना होती है, क्योंकि piping के लिए हमेशा औरे पट्टी ही चाहिए होती है। तो यहाँ पर इस तरीके से भी नाप सकते हैं आप लोग। यहाँ पर जैसा कि लिखा है नीचे अट्ठाईस एम एम, तो आप अट्ठाईस एम एम की भी पट्टी काट सकते हैं, मतलब एक ही बात है ना। तो ये जो है ये सवा इंच की हमको पट्टी काटना है, इसे आपको नाप लेना है। तो अब हम सवा इंच की पट्टी काटते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर हमने ये कपड़ा लिया है, अब आप इसमें देखिए, अब देखिए थोड़ी बहुत आपको piping चाहिए तो आप सीधा सीधा और आप इस तरीके से काट सकते हैं। ओके, तो अब हम इसमें आपको ऐसा तरीका बताएंगे, अगर आपको ज़्यादा लंबी पट्टी चाहिए तो आप इस तरीके से भी काट सकते हैं। जैसा कि हम ये चौकोर काटा हमने ये, उसके बाद हमको ये काट लेना है इस तरीके से औरेप करके, इससे बिल्कुल औरेप आपकी पट्टी रहेगी। तो दोस्तों इस तरीके से आपको औरेप काट लेना है और उसके बाद ये वाला कपड़ा उठा के ऐसे करके इस पर रख देना है। तो इस पर रखने के बाद अब हम लगाते हैं इसमें सिलाई। देखिए जो piping के लिए हम जोड़ लगा रहे हैं ये काफ़ी महीन सिलाई में लगेगा, बिल्कुल महीन। इससे क्या होगा, हम काटेंगे उसके बाद हमारी ये piping खुलना नहीं चाहिए, वरना आपको इधर उधर टाँकी लगाना होती है। महीन सिलाई लगा देंगे तो टाँकी लगाने की जरूरत ही नहीं। तो ये हमारा जोड़ लग गया। उसके बाद इसको हम छांट देंगे, बिल्कुल कम रखेंगे दबाव। देखिए हमने कितना कम रखा है दबाव। वैसे एक बात बता दें, जो फोल्डर में piping लगती है उसमें जोड़ नहीं होता है, लेकिन अगर आप इतना लंबा कपड़ा कहाँ से लाएंगे कि जोड़ ना हो, तो ऐसे में हमको क्या होता है, बहुत महीन सिलाई लगा के, बिल्कुल ही महीन अगर ना लगा तो दोनों दोनों तरफ टाँकी लगी हो, खुलना नहीं चाहिए, पर उसका मार्जिन जो है वो थोड़ा सा कम रखा जाता है, तो हमने इतना कम रख दिया। देखिए ये इस तरीके से कुछ आया है। अब हम इसमें सवा इंच की पट्टियों में निशान लगा लेंगे, जैसा कि ये हमको इतनी काटना है तो पूरी हम सवा इंच की पट्टी के निशान लगा के और इसको काट लेंगे। तो इतने हमको निशान लगा लेना है सिंपल सा।
तो देखिए ये फंटी कितनी है, हम नाप लेते हैं। तो देखिए ये फंटी भी हमारी सवा इंच की है, तो हम फंटी फंटी है हमारी, इसी के नाप से ही हम सारी ऐसे ही निशान लगा देंगे इसमें। तो दोस्तों जैसा कि हमने ये निशान लगा दिया, अब आपको क्या करना है, ऐसे करके ये हिस्सा रखना है और ये वाला हिस्सा आपको ऐसे करके, ओके। तो ये इस तरीके से आया है। अब आपको बराबर इसका नहीं जोड़ना है, बराबर जोड़ेंगे तो फिर ऐसे करके आपको जोड़ना है, एक पल्ला बाहर निकाल देना है जितना हमने निशान लगाया ऐसे करके। बाद में हम ऐसे करके काटते हुए चले जाएंगे, वो गुलाई में काटते हुए चले जाएंगे, पूरी कट जाएगी। एक तरीका तो ये है, लेकिन अगर आपको ये झंझट नहीं करना है तो आप इसको सीधा सीधा पट्टियों को भी काट सकते हैं और उसके बाद बाद में जोड़ लगा सकते हैं। चार पांच पट्टियाँ, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो हम यहाँ पर सबसे पहले इसको काट लेते हैं। तो ये हमारी पट्टियाँ कट गई। अब हम क्या करेंगे, अब हम लगाते हैं इसमें जोड़ फटाफट से। तो चलते हैं, आपको दिखाते हैं। तो ये हमको ये देखिए सीधा है, है ना, इसमें भी जोड़ लगा हुआ है। ये भी आपको ऐसे करके रख देना है, दोनों मतलब नीचे की तरफ रख देना है। और उसके बाद ऐसे ये देखना है ये हमारी बराबर आ रही है, तो हम इसको बराबर करें या ना, चाहे ऐसे भी काट सकते हैं। उसके बाद आपको जैसे piping का जोड़ लगाते हैं ऐसे ही आपको ऐसे पलट देना है और ये दोनों तरफ टाँकी लगा के लगा सकते हैं। और चाहे तो अगर महीन सिलाई लगा रहे हैं तो ऐसे भी लगा सकते हैं। और टाँकी थोड़ी सी लगा देंगे तो ज़्यादा बेहतर रहता है, खुलती नहीं है हमारी जल्दी ये चीज़। तो उसके बाद देखिए यहाँ पर आए। अब फोल्डर में क्या है, ज़्यादा जोड़ नहीं होना चाहिए तो ज़्यादा बेहतर रहता है। तो छोटा सा ये देखिए जोड़ आ रहा है, उसके पड़ोस में भी जोड़ आएगा। तो यहाँ पर के जो piping है हम इसको काट देंगे, जोड़ यानी कि निकाल देंगे। तो उसके बाद देखिए ये आया है, ये सीधा है। उसके बाद हमको ऐसा करके पलट लेना है। पलटने के बाद ये जोड़ है इसमें, इसको हमको उल्टी तरफ करना है ऐसे और रखना है ऐसे, और इसको हम छांट देंगे। तो ये तो आप लगा ही लेते होंगे, बहुत ही इजी है। और उसके बाद ये तो इसको भी हम निकाल देते हैं, ज़्यादा नहीं रखेंगे। जो जहाँ पर बीच में ज़्यादा है मतलब दूरी पे वो रखेंगे, किनारे वाले हटा देंगे। तो यहाँ पर ऐसे रखना है, इसको छांटना है और क्रॉस में ज़्यादा क्रॉस में ही जोड़ रखें, खड़े में ज़्यादा जोड़ ना रखें। और फिर ऐसे, तो ऐसे ही सारे हम लगा लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से देखिए हमने ये जोड़ लगा ली। अब इनका मार्जिन जो है वो हमको कम से कम रखना है तो ज़्यादा बेहतर रहता है।
बहुत ज़्यादा कम भी नहीं कि ये आपकी निकल जाए तुरंत ही piping, मतलब इतना हो ठीक हो, बहुत ज़्यादा ना होना चाहिए, वरना नारा बनाते हैं आपको क्या लगता है कि अगर नारा, जैसे कि नारा बनाते हैं तो जोड़ के पास एकदम गांठ टाइप की बन जाती है, तो वो प्रॉब्लम आती है जोड़ में, तो इसीलिए दबाव कम रखा जाता है। ये देखिए इस तरीके से कुछ आया है हमारा। ओके, जो उसके जोड़ होते हैं देखिए जो हमने बाद में लगाया इसमें देखिए कम ज़्यादा थोड़ा सा है, लेकिन जो आपको जैसा मैंने वो ट्रिक बताई है उस हिसाब से लगाएंगे तो देखिए जोड़ बिल्कुल ही परफेक्ट लगते हैं। ये देखिए ये जोड़ बिल्कुल परफेक्ट लगा हुआ है। तो ये पहले का मतलब है जो ट्रिक हमने बताई, तो उससे एकदम जोड़ बिल्कुल फर्स्ट क्लास लगता है। तो वैसे लगाएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहता है। ये हमारा काम हो गया। अब हम लगाते हैं इसको फोल्डर में। तो दोस्तों इस तरीके से आपको ये piping जो है वो डाल देनी है, तरा ऊपर तरा ऊपर करके, जितनी भी लगाना हो जिसे भी। आप इधर आते हैं तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से आई है ऐसे करके, उसके बाद इसके अंदर फंसाना है और उसके बाद ये वाला हिस्सा इसके अंदर फंसाना है, उसके बाद ऐसे और फिर नीचे से और ऐसे। ये देखिए फंस गए बिल्कुल। ओके, अब उसके बाद हमको क्या करना है, ये किनारा है इसको हटा देते हैं, इसको हम ऐसे करके खींच लेंगे, थोड़ा सा खींचना है और इसके अंदर आसानी से ये चला जाएगा। यहाँ पर दबा लेते हैं और फिर इसको आराम से बढ़ाते हैं। इधर से आए, उसके बाद हम सुई से इसको खींच लेंगे कपड़े को। ये देखिए ये हमने खींच लिया। अब ये देखिए जोड़ यहीं पर है बिल्कुल मुंह पे, तो जोड़ हमको निकाल देना है। उसके बाद जो है हम उसके बाद हम ऐसे करके रख दें। ओह, सुई जो है वो टूटी हुई लगी है और थोड़ा सा हम चलाएंगे और सुई टूटी हुई है अभी हम, क्योंकि अगले पार्ट में हम इसको चला के दिखाएंगे। और ये देखिए अपने आप ही ऑटोमेटिक नारा निकलने लगा। अब मैं आपको इधर दिखाता हूँ, ये इस तरीके से चल रही है। देखिए ये नारा निकलने लगा। अब आपको मतलब आप मोटर चलाएंगे तो एकदम परफेक्ट सड़ासा सड़ासा निकलती हुई चली जाएगी है। तो अब हम अगले पार्ट में आपको दिखाएंगे इसको किस तरीके से, क्योंकि होता क्या है कभी कभार हमारी सिलाइयाँ बीच में इधर साइड में लग जाती है नारे के। अब देखिए ये तो हमने आपको बता दिया किस तरीके से piping लगाना है, किस तरीके से इसको रखना है, और इसमें लगा के भी दिखा दिया। अब देखिए निकलने भी लगी, पर क्या है अभी हमने इसको मशीन से सिलाई नहीं लगाई है। अब हम अगले पार्ट में आपको बताएंगे सिलाई आपको किस, आप तो ये जा, ये तो जान ही गए हैं कि आपको ऐसे निकलती है piping और ये निकलती हुई चली जाएगी। नारा बनाए चाहे आप piping लगाएं, दोनों काम हो जाएंगे। उसके बाद जो है, पर क्या होता है कभी कभार ये सिलाई हमारी उतर जाती है नीचे, उतर उतरेगी, उतर के चलेगी तो सब में उतर के ही चलेगी, तो आपको वो सेटिंग करना होती है। या फिर आपकी सिलाई मोटी चल रही है, लप्पे बिल्कुल नहीं चल रही है, तो आप उसको किस तरीके से सेटिंग करते कर सकते हैं। या फिर आपकी नीचे आपकी गड़बड़ चल रही है, नीचे उतर रही है सिलाई, ऊपर से ही चल रही है, तो ये सारी प्रॉब्लम होती हैं, इसमें आती हैं। तो वो मैं अगले पार्ट में आपको बताऊंगा कैसे आप सही कर सकते हैं। सबसे पहले अगले पार्ट में हम इसकी piping निकाल के दिखाएंगे, फिर हम इसकी सेटिंग बताएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें और इसका अगला पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।